अगर आपको भी हड्डियाँ कमज़ोर महसूस होती है, हड्डियों से कड़कड़ की आवाज़ आती है या फिर किसी भी कारण से शरीर में कैल्शियम की कमी हो गई है, तो आज की ये video आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज हम बात करेंगे सिपकैल डी थ्री sachet के बारे में, या पाउडर भी कह सकते हैं। ये सैचेट कब यूज़ किया जाता है, किस कंडीशन में यूज़ करते हैं और डोज कैसे लेनी है, इस सैचेट का प्राइस, प्रिकॉशंस, साइड इफ़ेक्ट, ये सभी बातें आज हम इस video में बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम सभी मेडिसिन को हिंदी और इंग्लिश में बहुत ही अच्छे से समझाते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। Cipcal D three sachet Cipla company के द्वारा बनाया जाता है और सिप्ला एक फेमस कंपनी है। इस कंपनी के करीब करीब सभी प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं और वन ग्राम का सैचेट होता है जिसका एम आर पी थर्टी नाइन रुपये होता है और इसमें आपको कोले कैल्सीफेरोल नाम का एक साल्ट देखने को मिल जाएगा। अब हम जान लेते हैं इस सैचेट के बेनिफिट्स के बारे में। Cipcal D three sachet nutritional supplement होता है जो कैल्शियम की कमी को काफ़ी अच्छे से पूरी करता है। कैल्शियम की कमी होने की वजह से हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है, जिसकी वजह से हड्डियों से कड़कड़ की आवाज़ आती है। जॉइंट में दर्द होता है, बैक पेन, कमर में दर्द होता है। ऐसी कंडीशन में इस सैचेट का बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके अलावा टीथ कमज़ोर पड़ जाते हैं कैल्शियम की कमी की वजह से, और कोई एक्सीडेंट केस हो जाता है जिसकी वजह से फ्रैक्चर हो जाता है, हड्डियाँ कहीं से टूट जाती है। तो हड्डियों को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए भी इस सैचेट को यूज़ किया जाता है। कैल्शियम की कमी की वजह से ही हड्डियाँ कमज़ोर होती है। इसके अलावा ये मसल्स को भी काफ़ी अच्छे से मजबूत करता है, मसल्स को पूरे तरीके से हेल्थी बनाता है। मसल्स को हेल्थी बनाने के लिए और कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए आप इसे आराम से ट्राई कर सकते हैं। और गाइस, जब बॉडी को प्रॉपर मात्रा में कैल्शियम मिलेगा, मसल्स भी अच्छे से मजबूत होगी, फिर हमारी हेल्थ में भी सुधार देखने को मिलेगा। शरीर को हेल्थी बनाने के तौर पर भी इस सैचेट को आराम से ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में कैल्शियम ऐड किया गया है। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट्स। अब हम जान लेते हैं प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। इस सैचेट को आपने ओवरडोज में नहीं लेना है, जितनी डोज आपके डॉक्टर आपको बताते हैं उससे ऊपर ना ले। और गाइस, किसी भी मेडिसिन को यूज करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर ले। तो ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब हम जान लेते हैं कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो कॉन्स्टिपेशन यानी पेशेंट को कब्ज़ बन सकता है, वोमिटिंग, किसी पेशेंट को उल्टी भी लग सकती है, नोजिया, जी भी मतला सकता है। इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को कभी-कभी आ सकता है, जो एक दो बार में ठीक हो जाता है। अब हम लास्ट में जान लेते हैं इस सैचेट की डोज के बारे में। तो देखिए गाइस, इसकी डोज बिल्कुल सिंपल है। आपने आधा या एक गिलास दूध में इस पैकेट को मिक्स कर लेना है और उसे इजीली पी लेना है। बस इतना सा आपने काम करना है और एक वीक में एक सैचेट आपने पीना है।
फिर आपको इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी video आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।